गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप सभी लोगों का Sankalp Academy में स्वागत है। आज हम लोग कक्षा बारह में भौतिक विज्ञान को स्टार्ट करेंगे। सभी लोग ध्यान से देखिए, इसमें हम लोग केवल बेसिक के बारे में समझेंगे और इस पर आधारित जो है, जो व्यंजक है उसको हल किया जाएगा और क्वेश्चन को। ठीक है, सबसे पहले देखिए, पहले चैप्टर का नाम है आप लोग का कूलाम का नियम तथा वैद्युत क्षेत्र। यहाँ पर आप लोग कूलाम का नियम से पहले आप लोग को आवेश के बारे में जानना जरूरी है, क्योंकि कूलाम का नियम जो है आवेश पर ही आधारित है। इसलिए सबसे पहले हम जो है वैद्युत आवेश के बारे में पढ़ेंगे। वैद्युत आवेश क्या होते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं और इसके कैसे धनायन होता है और कैसे ऋणायन होता है। इतना पढ़ने के बाद हम लोग पढ़ेंगे कूलाम के नियम को। ठीक है, सबसे पहले देखिए वैद्युत आवेश किसे कहते हैं। तो किसी पदार्थ का वह गुण जिसके कारण उसमें क्या हो, विद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होते हैं, वैद्युत आवेश कहलाते हैं। मतलब जिस पदार्थ के अंदर क्या हो, विद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव करने का गुण आ जाए, ठीक है, उस पदार्थ को हम लोग क्या बोलेंगे, वैद्युत आवेश। ठीक है, और इसे किससे प्रदर्शित किया जाएगा, क्यू से। यह कौन सी राशि है? देखिए राशि पूछता है, दो तरह की राशियां होती है, अदिश और सदिश। तो ये जो है आपका अदिश राशि हो जाएगा। और इसका मात्रक क्या है आप लोग का, कूलाम। आवेश का मात्रक है कूलाम। ठीक है, या एम्पियर मीटर भी, एम्पियर सेकेंड भी लिख सकते हैं या कूलाम भी। ठीक है, और इसकी विमा देखिए Q बराबर आपको नीचे फार्मूले दिए हैं कुछ, Q बराबर एन ई और Q बराबर I T. तो I T के अनुसार आपका आवेश का मात्रक क्या, विमा क्या हो जाएगा, ए टी। आई के लिए ए यूज करेंगे, धारा है, और टी है आपका समय, समय के लिए टी यूज करते हैं। तो सूत्र आपका हो जाएगा Q बराबर एन ई बराबर I T और विमा हो जाएगी ए टी आवेश की। ठीक है, अब यहाँ ई क्या है, देखिए ई है आपका, ई का मान होता है एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। इसको जो है प्रकृति का मूल आवेश भी कहते हैं, क्योंकि इससे छोटा आवेश कोई नहीं है। ठीक है, इसके बाद यन, यन क्या है, इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या। देखिए इलेक्ट्रॉन रहेगा तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन रहेगा तो प्रोटॉन की संख्या। इलेक्ट्रॉन जो है आपका ऋण आवेशित कण है, प्रोटॉन जो है धन आवेशित। आई इसमें क्या है, वैद्युत धारा। देखिए वैद्युत धारा की परिभाषा भी आप लिख सकते हैं, क्यू बटा में टी, आवेश प्रवाह की दर को वैद्युत धारा कहते हैं। ठीक है, अब देखिए वैद्युत आवेश कितने प्रकार के होते हैं, धन आवेश, ऋण आवेश। ठीक है, इतना नोट कर लीजिए। इसके बाद धन आवेश और ऋण आवेश के बारे में बताया जाएगा।
अब जो है हम लोग देखेंगे धन आवेश और ऋण आवेश। इससे पहले हम लोग वैद्युत आवेश के बारे में पढ़े थे। वैद्युत आवेश दो प्रकार के होते हैं। अब धन आवेश कैसे पहचानेंगे कोई पदार्थ जो है धन आवेश हो जा रहा है और कोई पदार्थ जो है ऋण आवेश। ध्यान समझिए, यदि किसी पदार्थ से इलेक्ट्रॉन कम कर दे या उसमें धन आवेश की संख्या बढ़ा दे तो वो पदार्थ क्या हो जाएगा आपका, धन आवेशित हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार यदि किसी पदार्थ को जो है आप ऋण आवेश दे दे और उसमें से धन आवेश की कमी कर ले तो भी वो पदार्थ क्या हो जाएगा आपका, ऋण आवेश हो जाएगा। तो इसी के अनुसार यहाँ पर परिभाषा लिखा गया है, इसको नोट कीजिए। ये धन आवेश किसी पदार्थ पर इलेक्ट्रॉन की कमी के कारण उत्पन्न आवेश को धनावेश कहते हैं। जैसे यदि कांच की छड़ को रेशम के कपड़े पर रगड़ा जाता है तो कांच की छड़ पर इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है, जिसके कारण कांच धनावेशित हो जाता है। देखिए, जब एक धनावेशित होगा तो दूसरे पर क्या है आपका, ऋण आवेश हो जाएगा, क्योंकि आवेश का क्वांट आवेश संरक्षण का नियम यही है कि एक से दूसरे आवेश को हम प्रदान कर सकते हैं, इसमें से उठा के उसमें रख सकते हैं या उसमें से इधर प्रदान कर सकते हैं। ठीक है, इसी के अनुसार एक पर धन आवेश होगा तो दूसरे पर ऋण आवेश। और ऋण आवेश की परिभाषा है आपका किसी पदार्थ पर, देखिए किसी पदार्थ पर इलेक्ट्रॉन की अधिकता के कारण उत्पन्न आवेश को ऋण आवेश कहते हैं। जैसे यदि एबोनाइट की छड़ को फर से रगड़ा जाए तो एबोनाइट की छड़ पर इलेक्ट्रॉन की क्या हो जाएगी, अधिकता हो जाएगी। कि ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन अधिक होंगे तो एबोनाइट की छड़ क्या हो जाएगी आपकी, ऋणावेशित हो जाएगी। अब यहाँ ध्यान देने के योग्य बात है कि समान आवेश रहेंगे, मतलब ऋण ऋण या धन धन, तब उसमें क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा, मतलब एक दूसरे के संपर्क में नहीं आ सकते। तथा विपरीत आवेश क्या होंगे, एक दूसरे को आकर्षित कर लेंगे। ठीक है, इसको नोट कर लेंगे। अब जो है हम लोग पढ़ेंगे वैद्युत आवेश के संरक्षण का नियम। देखिए वैद्युत आवेश के संरक्षण के नियम क्या होता है, इस नियम के अनुसार हम न तो आवेश को उत्पन्न कर सकते हैं और न ही नष्ट कर सकते हैं, बल्कि उसका आदान प्रदान कर सकते हैं। ये ध्यान देना। देखिए नियम लिखो, इस नियम के अनुसार वैद्युत आवेश न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। ठीक है, अब लिखेंगे आप लोग एक कूलाम। जैसे एक कूलाम किसे कहेंगे, कोई पूछता है कि एक कुलाम क्या है? तो यदि किसी चालक में, समझिए, यदि किसी चालक में एक एम्पियर की वैद्युत धारा एक सेकेंड तक प्रवाहित हो तो उस चालक में गुजरने वाले आवेश की मात्रा को क्या कहेंगे? एक कुलाम। ठीक है, ये तो देखिए ये फार्मूला होता है Q बराबर I into T. देखिए यदि I और T का मान एक एक रख लेंगे तो Q का मान क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा। तो इसी के अनुसार इसकी परिभाषा बताया गया है कि यदि किसी चालक में, देखिए चालक ही रहना चाहिए, अचालक नहीं रहना चाहिए, यदि किसी चालक में एक एम्पियर की वैद्युत धारा एक सेकेंड तक प्रवाहित हो तो उस चालक में से गुजरने वाले आवेश की मात्रा एक कुलाम होगी। ठीक है, अब आपको पढ़ना है आवेश की क्वांटम प्रकृति। देखिए क्वांटम का मतलब क्या है? एक तरह से संख्या है। ठीक है, इसमें आपको जो है एन का मान अथवा इलेक्ट्रॉन की संख्या जो है पूर्ण संख्या के रूप में आना चाहिए, जैसे एक दो तीन चार पाँच एक हज़ार दो हज़ार, ये नहीं कि एक दशमलव पाँच दो दशमलव पाँच आएगा तो इसका मान जो है आपका गलत है। ठीक है, ये ध्यान देना है। तो इस प्रकृति के अनुसार वैद्युत आवेश को अनिश्चित रूप से विभाजित नहीं किया जा सकता। इसके लिए आपको फार्मूला है Q बराबर एन ई। Q क्या है आपका? आवेश है। E क्या है? प्रत्येक इलेक्ट्रॉन का आवेश, N जो है इसकी संख्या। और संख्या भी ध्यान दीजिए क्या है, जीरो एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके रहना चाहिए। यदि जीरो है तो मतलब इस पर कोई आवेश नहीं है, एक है तो एक वन ही इलेक्ट्रॉन मतलब वन पॉइंट सिक्स गुणे टेन के पावर माइनस वन उन्नीस। ठीक है, या दो है तो दो गुणे वन पॉइंट सिक्स गुणे कर लेंगे। ठीक है, अब आप लोग को पढ़ना है इसके बाद कूलाम का नियम। ठीक है, इसको पहले नोट कर लेंगे तो कूलाम के नियम के बारे में समझेंगे। अब जो है हम लोग समझेंगे कूलाम के नियम। ठीक है, सभी लोग ध्यान से देखिए, कूलाम के नियम जो है आपके वैद्युत आवेश पर ही आधारित नियम है। इसमें जो है आपके क्या हो गए, दो आवेश होंगे और उनके बीच बल लगने वाले बल के मान को ज्ञात किया जाएगा। देखिए आवेश के बारे में आप लोग पहले पढ़े हैं। ठीक है, देखिए आवेश के, के क्या होंगे इसमें, गुणनफल के अनुक्रमानुपाती। ठीक है, मान लीजिए दो आवेश यहाँ पर दर्शाए गए हैं Q1 और Q2, तो इनके गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा इसके बीच की दूरी के क्या है, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती। देखिए अनुक्रमानुपाती मतलब वो जो है ऊपर रहेगा और व्युत्क्रमानुपाती मतलब वो नीचे रहेगा। ठीक है, आइए इस नियम को ध्यान से देखिए क्या लिखा गया है। इस नियम के अनुसार दो स्थिर बिंदु आवेश, दो स्थिर बिंदु आवेश, ठीक है, के बीच लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है, अब एक बार और रिवीजन कर लीजिए। इस नियम के अनुसार दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल, देखिए कब आकर्षण लगेगा और कब प्रतिकर्षण। इससे पहले आप लोग को समान आवेश विपरीत आवेश के बारे में बताया गया था। जब समान आवेश रहेंगे तो आपके क्या होंगे, प्रतिकर्षण हो जाएंगे। ठीक है, जब विपरीत आवेश होंगे तब आकर्षण। तो मतलब इसमें मान लीजिए ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, तो इसमें आकर्षण हो जाएगा। यदि दोनों एक ही हो गए, प्लस प्लस हो जाएंगे तो प्रतिकर्षण करेंगे। ठीक है, तो वही लिखा गया है, उनके बीच लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण का बल दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये तो जान गए कि कैसे होगा। अब जो है इसमें दिशा की जरूरत पड़ती है। ठीक है, यह बल दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश होता है। ठीक है, मान लीजिए ये दोनों आवेश हो गए तो इस पर बल जो है इस दिशा में लगेगा। ठीक है, इसी प्रकार अब हम जो है इसको गणितीय रूप में कैसे व्यक्त करेंगे, तो ये गणितीय रूप में व्यक्त करने का तरीका है जैसे इस प्रकार, यदि दो बिंदु आवेश Q1 व Q2, दो बिंदु आवेश मतलब Q1 व Q2 क्या हो गए, एक दूसरे से r दूरी पर स्थित है, तो उनके बीच लगने वाला बल F क्या हो जाएगा, F proportional to Q1 Q2 upon R square. देखिए लिखाया गया है कि गुणनफल के अनुक्रमानुपाती, तो गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती मतलब नीचे रहेगा। ठीक है, एफ बराबर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, प्रोपोर्शनल हटाएंगे तो बराबर लिखेंगे, तो एक नियतांक कोई ना कोई आपको जोड़ना है, तो एफ बराबर K Q one Q two upon R square. इसको जो है आप समीकरण नंबर एक मान सकते हैं, जहाँ के क्या है, एक नियतांक है जिसे कूलाम नियतांक भी कहते हैं। ठीक है, जिसे कूलाम नियतांक भी कहते हैं, लिख लीजिएगा, यहाँ पर छूट गया है। ठीक है, जिसे कूलाम नियतांक कहते हैं। के का मान कितना होता है, नौ गुणे दस के पावर नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर। और के देखिए ये जो मान है किससे लिया गया है, के को एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन not लिखा जाता है। देखिए यदि इस मान को आप हल करते हैं तो इसका मान कितना आ जाएगा आपका, नौ गुणे दस के पावर नौ। ध्यान दीजिएगा, तो के के स्थान पर एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन ज़ीरो भी लिखा जाता है, जहाँ एप्सिलॉन ज़ीरो बराबर मान है आपका नौ गुणे दस के पावर नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर। अतः एफ का मान हो जाएगा आपका एक बटा four pi epsilon naught Q one Q two बटा में आर स्क्वायर. यही आपको ज़्यादातर सूत्र प्रयोग होगा, जहाँ भी दो आवेशों के बीच लगने वाले बल का प्रयोग करना होगा, इसी सूत्र की सहायता से आप निकालेंगे। ठीक है, अब जो है जहाँ अब ये जो है एप्सिलॉन not क्या है, इसमें निर्वात की वैद्युतशीलता। ठीक है, इस तरह से आपका कूलाम का नियम ये हल हो गया, इसको नोट कर लेंगे। अब जो है हम निकालेंगे ये एप्सिलॉन ज़ीरो का आंकिक मान कितना होगा और इसकी विमा क्या होगी। अब जो है हम जो है एप्सिलॉन ज़ीरो का आंकिक मान कितना होगा और इसका मात्रक और विमा क्या है, इसको निकाल के दिखाते हैं। सभी लोग ध्यान से देखिए कैसे निकालेंगे। सबसे पहले आप लोग को ये ज्ञात होना चाहिए कि कूलाम नियतांक का मान क्या होता है, उसी के अनुसार आप लोग इसका मान निकालें। ये कूलाम नियतांक के के स्थान पर एक फैक्टर ये बताइए, एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन ज़ीरो बराबर नौ गुणे दस के पावर नौ। क्या मात्रक लिखा गया था इसका? न्यूटन मीटर स्क्वायर और प्रति कूलाम स्क्वायर, ये लिखवाया गया था आपका एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन not का मान। ठीक है, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर। देखिए यदि चाहे तो इसकी विमा भी निकाल सकते हैं। ठीक है, विमा देखिए विमा कैसे निकाला जाएगा, सबसे पहले ये इसी की विमा निकाल लेते हैं। ठीक है, तो एक बटा फोर पाई एफ, देखिए मात्रक क्या है आपका, न्यूटन है, तो न्यूटन के लिए सूत्र क्या बताया गया, एम एल टी के पावर माइनस दो। ठीक है, मतलब बल गुणे त्वरण से पहले बताया गया। देखिए मीटर स्क्वायर है तो इसके लिए आप यूज कर लेंगे एल स्क्वायर अपान, देखिए कूलाम स्क्वायर है तो कूलाम की विमा ए टी, इसका स्क्वायर कर लेंगे तो ए स्क्वायर टी स्क्वायर। अब सबको ऊपर भेज दीजिए, तो देखिए एम एल के पावर तीन, ठीक है, और टी के पावर कितना हो जाएगा आपका माइनस दो माइनस दो माइनस फोर और ए के पावर माइनस दो। ये जो है आपके एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन not की विमा हो गई अथवा कूलाम नियतांक की विमा। ठीक है, अब आइए हम जो है इसको उल्टा करके एप्सिलॉन not का मान निकालेंगे, साथ में उसके विमा। तो देखिए मात्रक निकालना है, सबसे पहले आंकिक मान क्या है आपका और साथ में उसका मात्रक निकालना है तो उल्टा कर लेंगे।
ठीक है, अब देखिए आंकिक मान, देखिए जो मान प्राप्त हुआ है उसी का क्या कर ले, आप व्युत्क्रम कर ले। तो एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन को करेंगे तो फोर पाई एप्सिलॉन not बराबर हो जाएगा एक बटा में नौ गुणे दस के पावर नौ। यहाँ पर केवल एप्सिलॉन not का मान निकालना है तो एप्सिलॉन not बराबर एक बटा में नौ गुणे दस के पावर नौ और गुणे चार और पाई, पाई का मान कितना है आपका, चाहे अगले वाले लिख लीजिएगा, चार पाई लिख लीजिए पूरा। ठीक है, देखिए अब इसके भी किस इसी का उल्टा कर लेंगे, केवल मात्रक निकल जाएगा। देखिए तो कूलाम स्क्वायर, ठीक है, और प्रति न्यूटन क्या है आपका, मीटर स्क्वायर, ये जो है इसका मात्रक हो जाएगा। ठीक है, ये क्या है इसका मात्रक, तो मात्रक ज्ञात कर लिए। अब ये अंकित मान निकालना है तो देखिए सभी मान ज्ञात है आपको, केवल आप, आप लोग को डिवाइड करना है। नौ गुणे दस के पावर नौ, चार गुणे तीन दशमलव एक चार। यदि देखिए आप इन सबको हल करेंगे तो आपका मान आ जाएगा आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस के पावर कितना होना चाहिए, माइनस बारह। ठीक है, और मात्रक क्या लिखेंगे आप, कूलाम स्क्वायर और प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। चलिए अब हम जो है आंकिक मान तो निकाल लिए और मात्रक भी पता चल गया। अब इसकी विमा निकालते हैं, क्या निकालना है, विमा। तो देखिए विमा, देखिए ध्यान से, एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन not की विमा निकाल चुके हैं आप। जो विमा प्राप्त हुआ है देखिए ये जो है उसका व्युत्क्रम है, तो व्युत्क्रम में आप क्या कर ले, उसका उल्टा कर लेंगे। तो जो मान प्राप्त हुआ है केवल उसी में आप प्लस के जगह क्या कर लेंगे, माइनस कर लेंगे। तो यम के पावर क्या हो जाएगा, इसका विमा निकालेंगे तो यम के पावर माइनस वन और एल के पावर माइनस तीन और टी के पावर फोर और ए के पावर टू। ठीक है, कितना आसान है आपको, मतलब एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन not की विमा जो निकाले हैं केवल इसी का क्या कर देंगे, उल्टा कर देना है, क्योंकि यहाँ पर एप्सिलॉन not का मान उल्टा करके निकाला गया है और मात्रक भी इसका क्या है, एक दूसरे के विपरीत है, तो विमा भी क्या होने चाहिए, विपरीत ही होंगे। तो मतलब जहाँ प्लस है वहाँ केवल माइनस कर लेंगे और विमा निकल के आ गया आपका। ठीक है, नोट कर लेंगे। अब जो है हम पढ़ने जा रहे हैं अध्यारोपण का सिद्धांत।
अब जो है हम परावैद्युतांक के बारे में समझेंगे, परावैद्युतांक क्या होता है और कूलाम के नियम का सदिश रूप। इसके बाद आप लोग को अध्यारोपण के सिद्धांत के बारे में कल बताया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही समझेंगे, ठीक है। देखिए परावैद्युतांक किसे कहते हैं। देखिए परावैद्युतांक का मतलब क्या है, परावैद्युत माध्यम की वैद्युतशीलता। परावैद्युत माध्यम मतलब जैसे कागज हो गया, तेल हो गया, इनके बीच लगने वाला बल की ज्ञात करने के लिए, ठीक है। तो परावैद्युत माध्यम की वैद्युतशीलता, अब इस माध्यम में वैद्युतशीलता कितना है और निर्वात या वायु में वैद्युतशीलता कितना रहेगा, और दोनों का रेशियो निकाल देंगे, वही क्या हो जाएगा, परावैद्युतांक, ठीक है। परिभाषा भी वही लिखा गया है। देखिए परावैद्युत माध्यम की वैद्युतशीलता तथा निर्वात ब्रैकेट में वायु, निर्वात हो या वायु हो, की वैद्युतशीलता के अनुपात को परावैद्युत माध्यम का परावैद्युतांक कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर परावैद्युतांक के लिए एक सूत्र प्रयोग किया गया है, के बराबर एप्सिलॉन बटा में एप्सिलॉन not. यहाँ देखिए दोनों जो है वैद्युतशीलता है, तो इससे आपका के का मात्रक निकालेंगे अथवा बीमा, तो कुछ नहीं लें, ये जो है विमाहीन राशि है। अब एक और परिभाषा लिखेंगे बल के आधार पर, तो देखिए परावैद्युत माध्यम का परावैद्युतांक निर्वात अथवा वायु में परस्पर कुछ दूरी पर रखे दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाले बल, ठीक है, मतलब निर्वात अथवा वायु में जितना बल लगेगा, फिर यदि हम उन्हीं आवेशों को उतनी ही दूरी पर कुचालक माध्यम में रखने पर उनके बीच लगने वाले बल को अनुपात को क्या कहेंगे, परावैद्युतांक, ठीक है। तो यहाँ पर फार्मूला है आपका के बराबर एफ बटा में एफ एम। एफ जो है आपका निर्वात के लिए है और एफ एम जो है माध्यम के लिए बल है। अब देखिए कूलाम के नियम का सदिश रूप, देखिए कूलाम के नियम का सदिश रूप होता है वेक्टर एफ वन टू बराबर एक बटा four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two का स्क्वायर जा, और ये जो है यही आप लोग ध्यान देना है एक, Unit vector R one two, इसको एकांक सदिश भी बोलते हैं। ठीक है, जहां आर वन टू क्या है, क्यू वन का क्यू टू के सापेक्ष स्थिति सदिश है, मतलब क्यू वन का ये क्यू टू के सापेक्ष स्थिति सदिश को दर्शाता है। ठीक है, अब देखिए कभी कभी ये पूछता है कि एफ वन टू का मान जो है एफ टू वन के बराबर होगा, तो नहीं, यदि बराबर होगा तो केवल क्या होगा, विपरीत दिशा में बराबर होगा। मतलब पहला कि दूसरा पर कितना बल लगा रहा है ये प्राप्त हो गया, तो दूसरे का पहला पर बल लगाने के लिए आप लोग को केवल दिशा चेंज कर देना है, मतलब प्लस रहेगा तो माइनस, माइनस रहेगा तो प्लस। ठीक है, इस तरह से परावैद्युतांक और कूलाम के नियम के सदिश रूप खत्म हो गए। कल आप लोग को अध्यारोपण का सिद्धांत के बारे में बताया जाएगा और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ठीक है, और वैद्युत क्षेत्र किसे कहते हैं, बल रेखाएं, बल रेखाओं के गुण के बारे में अध्ययन करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Best of luck.